हेलो स्टूडेंट, आज हम सर्कस के बारे में रीड करेंगे, ठीक है। अब देखो circus. Circus is an old and popular means of recreation. Circus एक बहुत ही पुराना और लोकप्रिय मनोरंजन का साधन है। Clowns, trapeze artist, acrobats and jugglers perform to entertain the viewers by their amazing acts. Clowns, trapeze कलाकार, एक्रोबैट्स एंड जगलर्स विभिन्न अद्भुत करते, बाजीगर विभिन्न अद्भुत करते दिखाकर, अमेजिंग एक्ट्स करते, अद्भुत दृश्य को दिखाकर लोगों को मनोरंजन करने के लिए प्रदर्शन करते हैं। Many animals are also trained to entertain the people. बहुत से जानवरों को लोगों को मनोरंजन करने के लिए प्रेरित यानी प्रशिक्षित किया जाता है, ट्रेंड किया जाता है। Fair are one of the most enjoyable means of recreation and enjoyment. Fair है वो विभिन्न आनंद और मनोरंजन के साधनों में से एक सुखद साधन है। मनोरंजन करने वाले साधनों में से एक सुखद इंजॉयमेंट साधन है, ठीक है। They held in open ground with lots of rides, games, toys, food and festivals such as Diwali, Christmas, Dussehra and New Year. वे खुले स्थान पर सवारी करने वाले, खुले मैदान में सवारी करने वाले, जैसे कि गेम्स, टॉयज, फूड आदि फेस्टिवल पर, जैसे दिवाली है, क्रिसमस है, दशहरा है, ये साल में एक बार मनाए जाते हैं। Many stalls are set as a fair. Fair यानी मेले में विभिन्न सारी स्टॉल्स लगाई जाती हैं, यानी ये छोटी छोटी जो दुकानें हैं ये लगाई जाती हैं। People enjoy eating different kinds of food. लोग आनंदित होते हैं विभिन्न सारे फूड वगैरह, भोजन वगैरह लेके या विभिन्न विभिन्न प्रकार के भोजन लेके आनंदित होते हैं। Fairs like Kumbh, Kumbh Mela and Pushkar Mela are organised on some special religious occasion. जैसे कि कुंभ का मेला है, पुष्कर का मेला है, ये विभिन्न विशेष धार्मिक अवसरों पर ऑर्गेनाइज किया जाता है, यानी संगठन किया जाता है इनको। Fair likes the India International Trade Fair, Surajkund Crafts Mela, book fair, auto fair are special fairs organized to enhance the trading of a countries. ये अंतर्राष्ट्रीय जैसे trade fair, Surajkund crafts Mela, book fair and auto fairs, ये हमारे देश के विभिन्न हिस्सों का व्यापार बढ़ाने के लिए एक विशेष अवसर पर ऑर्गेनाइज्ड किए जाते हैं, ठीक है बच्चों। आज हम इतना ही चैप्टर रीड करेंगे। आपको ये चैप्टर रीड करना है, सो बाय।